जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the smart edu for you में। दोस्तों, एक नोटिस bteup की तरफ से आ, सभी कॉलेजों पर भेजी जा रही है और ये नोटिस है जो रिज़ल्ट आया है सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर का, उसमें संशोधन के संबंध में ये नोटिस है। तो इस नोटिस में देख लेते हैं क्या दिया गया है और किस किस चीज़ों को संशोधित कराया जा सकता है रिज़ल्ट में, ठीक है। तो इसका इसके प्रेषक जो हैं वो आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ हैं और सेवा में लिखा जा रहा है प्रधानाचार्य और निदेशक को परिषद से संबंध समस्त राजकीय अनुदानित निजी क्षेत्र यानी कि गवर्नमेंट एडेड और प्राइवेट तीनों तरह की संस्थाओं को यह लिखा जा रहा है नोटिस। और विषय इसका आप यहाँ देख सकते हैं, लिखा गया है परिषद अनुभाग तीन की email B T A N U three at the rate Gmail dot com पर वांछित संशोधन साक्ष्यों सहित प्रेषित किए जाने विषयक। यहाँ पर लिखा जा रहा है, डेट भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सात अक्टूबर 2020 और लिखा जा रहा है महोदय परिषद द्वारा सम सेमेस्टर परीक्षा सितंबर 2020 द्वितीय एवं चतुर्थ सेमेस्टर का परीक्षा फल छः सितंबर छः अक्टूबर 2020 को परीक्षा फल समिति द्वारा घोषित कर दिया गया है। यदि आपकी संस्था में किसी भी छात्र छात्रा का परीक्षा फल अपूर्ण, त्रुटिपूर्ण, अवशेष रह गया हो तो संलग्न प्रारूप पर अंकित करके करते हुए प्रमाण एवं साक्ष्यों सहित सात दिवस के भीतर संस्था के प्रधानाचार्य के ईमेल के द्वारा परिषद कार्यालय अनुभाग तीन की email ID B T E A N U three at the rate Gmail dot com पर मेल के माध्यम से सूचित करने का कष्ट करें ताकि प्रकरणों का असमय निस्तारण किया जा सके। यह भी सूच्य है कि परिषद कार्यालय में परीक्षा फल संशोधन के संबंध में छात्र छात्राओं को कदापि न भेजें। तो आपको जो भी संशोधन कराना है उसके लिए आपको अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से कांटेक्ट करना होगा और ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि आप किसी भी कीमत पर आ, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट कार्यालय पर bteup का जो कार्यालय है लखनऊ में वहाँ पर चले जाएंगे और जा कर के वहाँ से सीधे संशोधन कराने का प्रयास करेंगे। ये ऐसा गलती जो है आपको नहीं करना है, आपको कार्यालय पर वहाँ पर नहीं जाना है और आपको जो भी संशोधन कराना होगा उस संशोधन का का जो जानकारी है वो आपको अपने कॉलेज के प्रधानाचार्य को देना होगा और प्रधानाचार्य जो होंगे अपने कॉलेज के ईमेल आईडी से इस ईमेल आईडी जो कि bteup के अनुभाग तीन की ईमेल आईडी है B T A N U three at the rate Gmail dot com पर वह संशोधन के संबंध में ईमेल भेजेंगे। साथ ही मैं आगे बता रहा हूं कि कौन-कौन से आप संशोधन करा सकते हैं। तो यदि आपका रिज़ल्ट जो आया है उसमें यदि आपका नाम गलत हो गया है तो नाम करेक्शन करा सकते हैं, फादर नेम करेक्शन करा सकते हैं, यदि पिता का नाम गलत आ गया है तो वो करेक्शन करा सकते हैं। यदि किसी विषय में एब्सेंट दिखा रहा है तो वो आप करेक्शन करा सकते हैं। कहीं पे एम डब्ल्यू लिख करके आ गया है तो वो करेक्शन करा सकते हैं। कुछ इनकम्प्लीट है तो वो करेक्शन करा सकते हैं। सेशनल में कुछ गलती हो गई है, सेशनल में कोई दिक्कत है तो सेशनल करेक्शन करा सकते हैं और टोटल मार्क्स में अगर कोई दिक्कत आ रही है तो टोटल मार्क्स में करेक्शन करा सकते हैं। तो ये सभी करेक्शंस हैं जो आप करवा सकते हैं और इसकी जानकारी आपको अपने कॉलेज के प्रधानाचार्य को देना होगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जो संशोधन के बारे में पूरी प्रक्रियाएं हैं वो आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर यूपी पॉलिटेक्निक से रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।